हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे। दोस्तों, आपके विश्वविद्यालय में नई शिक्षा प्रणाली के अनुसार एक आपका नया विषय कंपलसरी सब्जेक्ट जो सभी को पढ़ना है वह है आहार, पोषण और स्वच्छता, यानी कि Food Nutrition & Hygiene, जो कि B A, B S C, B Com प्रथम सेमेस्टर में आपके और सभी विश्वविद्यालय के लिए कॉमन सब्जेक्ट है। तो उसके जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आएंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न जो आएंगे, आइए उस इंपॉर्टेंट प्रश्न की प्रैक्टिस करते हैं और इस वीडियो में इंपॉर्टेंट प्रश्न को सॉल्व करते हैं। तो दोस्तों स्वागत है आपका इस वीडियो में और चलिए हम शुरू करते हैं। आहार एवं पोषण की अवधारणा, ये आपका यूनिट वन है और इससे संबंधित जो भी ऑब्जेक्टिव प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। जैसे हमारा पहला प्रश्न है कि हमारे शरीर को पोषित करता है, ऑप्शन ए भोजन, भूखमरी, रोग या कीटाणु। तो हमारे शरीर को पोषित करता है कीटाणु, भूखमरी और रोग, ये तीनों नेगेटिव शब्द है। आपका पॉजिटिव शब्द भोजन, यानी कि आपका सही उत्तर हो जाएगा। हमारे शरीर को पोषित कौन करता है? भोजन करता है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न हमारा है कि अपोषण की कितनी स्थिति होती है? अपोषण की कितनी स्थिति होती है? कितने स्थिति हो सकते हैं अपोषण की? दो, तीन, चार या दस। देखिए अपोषण का मतलब होता है मल न्यूट्रिशंस और इसके दो, दो, इसकी दो स्थितियां होती हैं। पहला कौन सा? अंडर न्यूट्रिशन और दूसरा होता है ओवर न्यूट्रिशन। मतलब जब भी आप पोषक तत्वों की मात्रा अधिक ले लें तो आप, अ, अपोषण के शिकार होते हैं, या फिर ज़रूरत, अ, तत्वों की, पोषक तत्वों की मात्रा को कम कर दें। तो इसकी दो स्थितियां होती हैं। इसके दो स्थितियां होती हैं, अंडर, अंडर न्यूट्रिशन और ओवर न्यूट्रिशन। ठीक, हिंदी में इसको कहते हैं बच्चों अति पोषण या फिर अल्प पोषण या फिर सूक्ष्म पोषण। तो इसकी दो स्थितियां होती हैं बच्चों। चलिए अगला प्रश्न हम देखते हैं कि प्रश्न कि पचास रासायनिक पदार्थ की आवश्यकता की दृष्टि से, दृष्टिकोण से कितने समूहों में बांटा गया है? आपका विकल्प है नौ, आठ, छः या दो। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आप बताएं। इसका सही जवाब हो जाएगा नौ। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि मानव जीवन की प्राथमिक आवश्यकता क्या है? धूप, देखिए धूप हमारी आवश्यकता है, बिल्कुल है। भोजन, भोजन भी है। नगर, नगर भी है। लेकिन यहाँ पे कह रहे हैं कि प्राथमिक क्या है? तो प्राथमिक हमारा क्या है बच्चों मानव जीवन के लिए? नगर का मतलब होता है कि किसी शहरी क्षेत्र, गांव में भी तो हम जीवन व्यापन कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा? भोजन हो जाएगा, प्राथमिक हमारा आवश्यकता भोजन हो जाएगा बच्चों। अगला प्रश्न हमारा है कि वह कौन सा पदार्थ मानव जीवन शरीर का पोषण करता है? वसा, कैलोरी, भोजन या जल। यहाँ पे किताब में चूंकि आंसर दिया है आपका जल, लेकिन यहाँ पे सही जो जवाब होगा ये जवाब गलत है। आपका सही जवाब हो जाएगा भोजन। वह कौन सा पदार्थ जो मानव शरीर का पोषण करता है वो हो जाएगा बच्चों भोजन। चलिए उसी प्रश्न को आगे भी दिया गया है, सेम ही प्रश्न को, कि वह कौन सा पदार्थ जो मानव जीवन शरीर का पोषण करता है, वसा, कैलोरी, भोजन या जल। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो आपका सही जवाब यहाँ पे दिया है वह है बच्चों आपका भोजन। आपके लिए मानव शरीर के लिए जरूरी पोषक तत्व कौन सा है? भोजन। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं आप बच्चों। अगला प्रश्न आपका है कि पोषण की कितनी अवस्थाएँ होती हैं? There are how many stages of nutrition. पोषण की कितनी अवस्थाएँ होती हैं? दो, तीन, चार या पाँच। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आप बताएँ। इसका सही जवाब हो जाएगा बच्चों, बिल्कुल इसका सही जवाब हो जाएगा पाँच। पोषण की कितनी आवश्यकताएं होती हैं? पोषण की पाँच आवश्यकताएं होती हैं। और वो कौन-कौन सी आवश्यक-, अवस्थाएं होती हैं बच्चों? पोषण की पांच अवस्थाएं, देखिए पांच चरण कौन-कौन से हैं बच्चों। ये है पोषण की पांच, जैसे कि अंतर्ग्रहण, मतलब हम खाने की बात करते हैं, पाचन की बात करते हैं, वो खाना पचता है, खाना के बाद अवशोषण की प्रक्रिया होती है, फिर स्वांगीकरण और बहिक्षेपण की प्रक्रिया होती है। तो ये देखिए पोषण की कितनी अवस्थाएं या चरण होती हैं, पांच। अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण या स्वांगीकरण, बहिक्षेपण। इंग्लिश में बात करें इसकी, इंग्लिश इसमें इसको कहते हैं five stages of nutrition, ingestion, digestion, absorptions, assimilation और इजेशंस। तो यहाँ पे इसकी पांच अवस्थाएं होती हैं बच्चों। हालांकि आपकी जो बुक में दिया है चार दिया है जो कि गलत है, इसका सही जवाब हो जाएगा पांच अवस्थाएं होती हैं पोषण की। चलिए अब हम देख लेते हैं अगला प्रश्न। जब पोषण शरीर की आवश्यकता के अनुकूल है होता है तो ऐसी स्थिति कहलाती है। देखिए आपकी जो बॉडी है, आपकी जो शरीर है, उसके अनुकूल आपका पोषण होता है, ठीक है, आपका पोषण आपके शरीर के अनुकूल होता है, तो ऐसी स्थिति क्या कहलाएगी? कुपोषण नहीं, अपर्याप्त नहीं, क्योंकि यहाँ पे अनुकूल है यानी कि सुपोषण होता है बच्चों। तो जब आवश्यकता के अनुकूल हो तो सुपोषण, आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? सुपोषण। चलिए बहुत अच्छा, अगला प्रश्न देखेंगे हम बच्चों कि निम्न में से अपर्याप्त पोषण की कितनी अवस्थाएं होती है। फिर से वही बात आ गई, अपर्याप्त पोषण। आपने ऊपर देखा था यहाँ पे कि अपोषण की कितनी स्थिति होती है। अपोषण की बात करें या फिर अ, यहाँ पे अपर्याप्त पोषण की बात करें तो इसकी कितनी अवस्थाएं होती हैं? दो। कौन सा भैया? ओवर न्यूट्रिशंस और अंडर न्यूट्रिशंस, ठीक है, अति पोषण या फिर सूक्ष्म पोषण, ठीक है, ओवर न्यूट्रिशंस और अंडर न्यूट्रिशन। चलिए, जब पोषण शरीर की आवश्यकता के अनुसार गुण एवं मात्रा में अपूर्ण होता है, यहाँ पे बात करिए अपूर्ण की बात की जा रही है, जब पूरा नहीं है तो वह स्थिति क्या होती है? अपर्याप्त तो होती है, बिल्कुल सही है, सुपोषण तो होगी ही नहीं, अल्पपोषण, इसका सबसे सटीक जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बच्चों कुपोषण का। जी बिल्कुल आपने सही आप जवाब दिया कि कुपोषण होता है। जब आपके न्यूट्रिशंस की मात्रा कम या ज़्यादा हो, अपूर्ण हो, पूरी तरह से नहीं हो, तो उसको क्या कहते हैं? कुपोषण। और जब पूरी तरह से हो तो उसको कहते हैं सुपोषण, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है बच्चों, भोजन के शारीरिक कार्य को कितने वर्गों में बांटा गया है? भोजन के शारीरिक कार्य को तीन वर्गों में बांटा गया है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि मरासमस रोग क्या होता है? मरासमस रोग को हिंदी में सूखा रोग कहते हैं। ये किसकी कमी से होता है, यहाँ पे आपको बताना है। फैट की कमी से या फिर प्रोटीन की कमी से या फिर प्रोटीन की अधिकता से या फिर वसा की अधिकता से। तो इसका सही जवाब क्या होगा बच्चों? मरासमस रोग होता है वो इस प्रकार से बच्चे आप देखेंगे उनकी हड्डियाँ, उनके मांस सूखने लगते हैं, वो कमज़ोर हो जाते हैं, इस प्रकार के सूखा रोग। लेकिन ये होता है किससे? ये होता है बच्चों में प्रोटीन की कमी से। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे इसका सही क्या होगा कि मरासमस रोग होता है कि प्रोटीन की कमी से ये रोग होता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कि त्वचा में झुर्रियाँ युक्त उसका रंग पीला होना लक्षण प्रदर्शित करता है। मतलब त्वचा में झुर्रियाँ होती हैं और बच्चों का रंग पीला हो जाता है, ऐसे लक्षण क्या दिखाता है? कुपोषण, अल्प पोषण या फिर मरिष्ट भोजन का। तो यहाँ पे हमारा बच्चों क्या सही जवाब हो जाएगा? यहाँ पे हमारा सही जवाब हो जाएगा कुपोषण। ये लक्षण किसका है बच्चों? कुपोषण का, मतलब आपके न्यूट्रिशंस की मात्रा प्रॉपर नहीं दी गई है। अब आइए, भारत में पोषक तत्वों की कमी से सर्वाधिक रूप में पाई जाए, सबसे ज़्यादा जो भारत में होती हैं वो किस पोषक तत्व की कमी की वजह से होता है? पहले एक चीज़ देख लेते हैं कि पोषक तत्व होता क्या है और ये कितने प्रकार के होते हैं। देखिए पोषक तत्वों को बच्चों, पोषक तत्वों को छह वर्गों में बांटा गया, ठीक है। पोषक तत्व कौन कौन से होते हैं? पहला आपका है कि प्रोटीन, ठीक है, दूसरा आपका है विटामिन, तीसरा आपका मिनरल्स, चौथा है आपका कार्बोहाइड्रेट, पांचवा है आपका फैट यानी कि वसा, और छठा है आपका वाटर। यानी कि छः छः रूपों में, छह वर्गों में बांटा गया, protein, vitamin, mineral, carbohydrate, fat and water. तो इनमें से भारत में जो किस पोषक तत्व की कमी के कारण सर्वाधिक रूप से पाई जाती है, तो वह बच्चों ऊर्जा सॉरी हमने तो आंसर बता दिया, हाँ ऊर्जा प्रोटीन कुपोषण। इसका सही जवाब हो जाएगा ऊर्जा प्रोटीन कुपोषण। कैल्शियम की कमी, विटामिन की कमी या फास्फोरस की कमी, तो सबसे सर्वाधिक रूप में कौन सा पाया जाता है, वो है बच्चों प्रोटीन की कमी, किससे जो रोग होते हैं। अब आइए, शरीर में, शरीर में कार्य पर भोजन अध्ययन किसके रूप में परिभाषित है? शरीर में कार्य, जब भोजन के रूप आप पढ़ेंगे तो इस किस रूप में परिभाषित है? विज्ञान के रूप में, खाद्य विज्ञान के रूप में, पथ्य के रूप में या पोषण के रूप में? तो बताइए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? बिल्कुल इसका सही जवाब हो जाएगा पोषण के रूप में। अगला प्रश्न देखते हैं, ये बड़ा ही अच्छा प्रश्न है और आप सबको पता होगा। प्रश्न ये है कि एक ऐसा आहार जिसमें भोजन के सभी आवश्यक घटक सही अनुपात में हो, बिल्कुल सही अनुपात हो, बैलेंस्ड हो, उसको क्या कहेंगे? वसायुक्त आहार नहीं कहेंगे। आ, संतुलित आहार, जी हाँ बिल्कुल, जब हमारा संतुलन होगा, बिल्कुल सही घटक सही अनुपात में होगा, तो इसका मतलब क्या हुआ कि वो संतुलित आहार है। गरिष्ठ नहीं होगा, प्रोटीन युक्त आहार नहीं होगा। और संतुलित आहार के अंदर वसा भी रहेगा और प्रोटीन भी रहेगा, लेकिन वो क्या होगा, बैलेंस मात्रा में होगा। हमारा protein, vitamins, mineral, carbohydrate, water, fat सारे क्या होंगे, सही अनुपात में होंगे, तो उसको कहते हैं संतुलित आहार। इससे बड़े प्रश्न पूछेंगे, एक संतुलित आहार से प्रश्न आता ही आता है।
कुपोषण तथा डैश में गहरा संबंध है, किसमें? चिंता में, प्रसन्नता में, क्रमशता या सुंदरता में। अब बताइए, कुपोषण है तो सुंदरता तो होगा नहीं, प्रसन्नता तो होगा नहीं। किसी भी बच्चे का अगर कुपोषण हो जाता है तो उसके घर वाले कभी प्रसन्न तो होंगे नहीं, क्रमशता नहीं होगा, यानी कि हमारा जो सबसे सटीक आंसर है कुपोषण और चिंता में क्या है बच्चों, गहरा संबंध है। अगला प्रश्न देखते हैं, नींबू में कौन सी विटामिन पाई जाती है? ये तो बड़ा कॉमन सा प्रश्न है। Vitamin B, vitamin A, vitamin C या विटामिन डी। तो नींबू में कौन सा बच्चों? नींबू खट्टा, खट्टा क्या है? विटामिन कौन सी? Vitamin C. जी हाँ, सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब। अगला प्रश्न इसी प्रकार से देखते हैं कि बुखार में व्यक्ति को क्या दिया जाता है? कैलोरी युक्त भोजन, वसा युक्त भोजन, अधिक तेल घी युक्त या फिर गरिष्ठ भोजन। वसा नहीं, गरिष्ठ नहीं, अधिक तेल तेल मसाला तो मना किया जाता है ना उसमें। तो क्या होता है, कैलोरी युक्त भोजन दिया जाता है बुखार में व्यक्तियों को। अगर इस प्रकार से प्रश्न आएंगे तो आप फटाफट से कर लेंगे ना। चलिए बहुत सही, हम यहाँ पे प्रैक्टिस कर लेंगे। प्रैक्टिस करने से क्या होता है बच्चों, आप एग्जाम देने जाएंगे फटाफट से करके आएंगे। कुपोषण के लिए से इसमें से क्या उत्तरदायी है, मतलब क्या है, कुपोषण में कौन कौन से कारण हो सकते हैं? पहले निर्धनता, पहले हमने देखा ना कुपोषण क्या है, जहाँ पे आपके सारे पोषक तत्व तो बराबर मात्रा में नहीं मिल पा रहे हैं, जैसे आपको प्रोटीन, विटामिन का ये नहीं मिल पा रहा है। तो निर्धनता बच्चों, मान लीजिए अगर कोई गरीब है, पैसा नहीं है, तो उसके पास दूध कहाँ से आएगा, मांस मछली कहाँ से आएगी, ये सारी चीज़ें नहीं है। तो बिल्कुल निर्धनता एक, निर्धनता एक कारण है। मिलावट, जी हाँ बिल्कुल, अगर आप दूध भी पी रहे हैं लेकिन मिलावटी दूध पी रहे हैं तो इसकी वजह से भी आप क्या हो सकते हैं, कुपोषण के शिकार। और अशिक्षा का मतलब ये होता है कि लोग जो शिक्षित नहीं हैं उन्हें पता नहीं कि हाँ कौन सी चीज़ें खानी चाहिए, कौन सी चीज़ें नहीं खानी चाहिए, पानी को कैसे पीना चाहिए या खाने को कैसे ब-, तो ये भी बिल्कुल जी हाँ एक से अधिक यहाँ पे जवाब सही मिल रहा है, तो उपरोक्त सभी इसका सही जवाब हो जाएगा। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया बच्चों, बहुत अच्छा देख रहे हैं, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स कर रहे हैं, समझ आ रही होगी आई होप, मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ। अब रोगों, रोगी को अधिकतर किस प्रकार का आहार देना चाहिए? ठीक है, रोगी को किस प्रकार का आहार देना चाहिए? यहाँ पे आहार का मतलब होता है, आहार का मतलब किसी एक समय का खाना या डाइट, इसको इंग्लिश में कहते हैं डाइट, मील्स कहते हैं। तो आपसे कई बार पूछा जाता है कि भोजन और आहार, भोजन अलग है, आहार अलग है। ठीक है, आहार का मतलब उस वक्त का। चलिए, रोगी को कोई बीमार है तो कैसा देंगे? शक्ति या क्षमता युक्त, जी हाँ बिल्कुल शक्ति और क्षमता युक्त देंगे। वसा युक्त मत दीजिए, अत्यधिक मसालेदार नहीं, नहीं नहीं, अत्यधिक मसालेदार मत दीजिए कि वो बेचारा परेशान हो जाए वॉशरूम जाते जाते, तो आप अत्यधिक मसालेदार मत दीजिए। आप उसको कैसे देंगे? हाँ, अगर आपका बेस्ट फ्रेंड अगर बीमार हो जाए तो उसको आप अत्यधिक मसालेदार दे दीजिए ताकि वो दौड़ता रहे। चलिए यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा शक्ति या क्षमता युक्त। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि शरीर को स्वस्थ रखने के लिए आवश्यक होता है, क्या आवश्यकता होता है? प्रोटीन, हाँ प्रोटीन बिल्कुल होता है। कार्बोज, हाँ जी कार्बोहाइड्रेट भी होता है। वसा, जी हाँ वसा बिल्कुल होता है। तो हम इन सब का संतुलन कर लेते हैं, हमारा संतुलन आहार सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। मतलब उसमें उचित मात्रा में प्रोटीन भी हो, उचित मात्रा में कार्बोहाइड्रेट भी हो, उचित मात्रा में वसा भी हो, इसी को तो हम कहते हैं संतुलित आहार। तो हमें संतुलित आहार की आवश्यकता होती है। अगला प्रश्न बच्चों, बहुत सही, शारीरिक श्रम करने वाले व्यक्ति को कितने कैलोरी की आवश्यकता होती है? तो ये याद करने वाला प्रश्न है और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको याद भी होगा। तेईस सौ, तीन हज़ार, छत्तीस सौ या उनतालीस सौ। तो इसका सही जवाब क्या होता है बच्चों? बिल्कुल सही जवाब इसका है छत्तीस सौ आपको कैलोरी की आवश्यकता होती है यहाँ पे। चलिए, किस आहार को संपूर्ण आहार कह सकते हैं? यहाँ पे साफ साफ दिख जाए किस आहार को संपूर्ण आहार, तो क्या हम संतुलित आहार को नहीं कह सकते? बिल्कुल कह सकते हैं। तो आइए पहले इसका विकल्प देख लेते हैं। सवाल यह है कि किस आहार को संपूर्ण आहार कह सकते हैं बच्चों? कि विकल्प दिए हैं फल को, दूध को, दही को या मांस को। तो संतुलित आहार किसको कहते हैं बच्चों? ये रहा शुद्ध रूप का दूध, ठीक है, मिलावटी नहीं, दूध, ठीक है। चलिए, शुद्ध दूध को हम क्या कह सकते हैं? कंप्लीट आहार या संपूर्ण आहार यहाँ पे कह सकते हैं। चलिए, संतुलित आहार वह है, कौन सा है भैया? जिसमें सारे पोषक तत्व क्या हो, प्रॉपर मात्रा में मौजूद हो, जिसमें उचित खाद्य पदार्थों का समावेश हो, जिसमें सभी पोषक तत्व उचित मात्रा उचित अनुपात में हो। बिल्कुल यही जवाब तो हमें चाहिए था, कोई और नहीं। तो इसी को हम क्या कहते हैं? संतुलित आहार कहते हैं बच्चों। सही, बिल्कुल सही जवाब है। चलिए, आप जीत गए पचास हज़ार रुपये। अगला सवाल अस्सी हज़ार रुपये के लिए। सॉरी, पैसे नहीं मिलेंगे यहाँ पे, लेकिन हाँ आपकी जानकारी अच्छी हो जाएगी, परीक्षा में नंबर अच्छा आ जाएगा। पोषक तत्वों को मुख्य रूप से कितने समूहों में विभाजित किया जाता है? पोषक तत्वों को मुख्य रूप से कितने तत्वों में? देखिए अभी मैंने बताया था आपको, पहला देखिए प्रोटीन, दूसरा आपका विटामिन्स, तीसरा आपका मिनरल्स, चौथा आपका कार्बोहाइड्रेट, पांचवा आपका फैट यानी कि वसा, और छठा आपका वाटर पानी। तो आप बताइए दो में, चार में, नौ में, छः में। बच्चे जो शुरू से इस वीडियो को देख रहे हैं वो कहेंगे सर धड़ाक से मारेंगे इस पर और कहेंगे सर छः। मुख्य रूप से कितने में विभाजित किया गया? छः में। बिल्कुल सही जवाब। इसको भी आप समझिएगा, ठीक है, ये तो आपको याद ही होगा। चलिए, वह कौन सा पदार्थ है जो मानव शरीर का पोषण करता है? देखिए ये तो हमने पहले ही देखा था, वो कौन सा है बच्चों? भोजन है। चलिए, पोषण की कितनी अवस्थाएँ होती हैं? पोषण की यहाँ पे फिर से गलत दे दिया, चार नहीं होगा, दो, चार, तीन या पाँच, बताइए कौन सी? अभी हमने देखा था पांच अवस्थाएं देखी थी। बिल्कुल पोषण की कितनी अवस्थाएं होती है बच्चों? पांच अवस्थाएं होती है। अब आइए, जब पोषण शरीर की आवश्यकता के अनुकूल होता है तो ऐसी स्थिति कहलाती है, क्या कहलाती है? रिपीटेड क्वेश्चन आ रहा है, रिपीट क्वेश्चन आ रहा है, बताइए क्या कहलाती है ऐसी स्थिति? ऐसी स्थिति कहलाती है बच्चों कुपोषण नहीं, क्योंकि यहाँ पे अनुकूल है, अपर्याप्त नहीं, सुपोषण होती है। बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पे। चलिए अगला सवाल देख लेते हैं हमारा। रक्त रक्ताल्पता रोग, रक्ताल्पता रोग खनिज लवण की कमी से होता है। कौन सी खनिज लवण से? आयोडीन से, पोटेशियम से या गंधक से या लौह तत्वों से? तो यहाँ पे आयरन की कमी से होता है, यानी कि लौह तत्वों से रक्ताल्पता का रोग होता है।
अब एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट, वन ग्राम कार्बोहाइड्रेट का कितना कैलोरी होता है, तो ये थोड़ा सा याद करने वाला प्रश्न है। फोर कैलोरीज यानी कि फोर पॉइंट वन कैलोरीज होता है, यही इसका सही जवाब हो जाएगा। चलिए अब आइए, कुपोषण के कारण होने वाले रोग कौन से हैं? कुपोषण के कारण अभी हमने देखा था रिकेट्स नहीं, रिकेट्स नहीं होता, घेंघा रोग नहीं होता, हमने अभी देखा था कौन सा, मर्स मैसमस देखा था हमने, तो ठीक है, ये है क्वासिकोर और मैसमस, ये हमारा क्या है बच्चों, ये सही जवाब है। अब आइए, पुरुष की अपेक्षा स्त्री के आहार में कैलोरी की मात्रा कम होनी चाहिए, ज़्यादा होनी चाहिए या इक्वल होनी चाहिए? इक्वल नहीं, इक्वल नहीं, क्योंकि स्त्रियां क्या होती हैं हमारे देश की शेरनी होती हैं। मैं पर्सनली मानता हूं कि वुमेन्स की जिम्मेदारी हमसे बहुत ज़्यादा होती है, तो ये मेरा सम्मान है उनके प्रति, ठीक है। तो इसलिए हम, मैं मानता हूँ कि अधिक होनी चाहिए, उनका आहार में कैलोरीज की मात्रा अधिक होनी चाहिए, एक समान नहीं होनी चाहिए, कम नहीं होनी चाहिए, कम या अधिक से कोई नहीं, इससे बात नहीं है, उनको अधिक हो जाए। वास्तव में यही उत्तर भी है, मैं सम्मान में कह रहा हूँ कि उनकी जिम्मेदारी हमसे मर्दों से ज़्यादा होती है। चलिए, निम्न में से पौष्टिक तत्व हैं, कौन कौन से पौष्टिक तत्व हैं? पौष्टिक तत्व की जब भी बात आए याद करिए छह पौष्टिक तत्व, protein, vitamin, minerals, carbohydrate, fat, water. कौन सा छूट गया? एक दो तीन चार पाँच छः, कुछ नहीं छूटा। तो प्रोटीन, जी हाँ प्रोटीन होता ही है, सही जवाब हो सकता है। कार्बोहाइड्रेट एंड वसा भी होता ही है, विटामिन और खनिज और मिनरल्स होते हैं, मतलब कौन सा सही जवाब होगा बताइए? उपरोक्त सभी, बिल्कुल सही जवाब, बहुत अच्छा कर रहे हैं आप सब। अब इसको भी बता दीजिए कि निम्न में से अपर्याप्त पोषण की कित-, फिर से वही आ गया, एक बार अपर्याप्त आया था, एक बार अपर्याप्त की स्थितियां कितनी होंगी? दो, बिल्कुल सही जवाब है दो। कौन कौन सा? ओवर न्यूट्रिशंस और अंडर न्यूट्रिशंस, अति पोषक और अल्प सूक्ष्म पोषण, ठीक है दो। इसकी कितनी स्थितियां होती है बच्चे? दो। चलिए ये हो गई दो तीन चार छः पाँच, तो इसकी सही जवाब हो जाएगा दो। चलिए अब आइए, संतुलित भोजन के लिए क्या आवश्यक है? भोजन में कोई गंदगी ना हो, नहीं गंदगी तो नहीं भी होना चाहिए, बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्यों गंदगी रहेगी? भोजन चबा चबा कर खाया गया हो, ठीक है ये भी बात सही है, लेकिन संतुलित में क्या होगा? संतुलित में ये होगा बच्चों कि उसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और वसा सभी तत्व उपस्थित हों, ये सही सही बात हो। भोजन को भली भांति पकाया गया हो, ये बातें सारी सही हैं, लेकिन संतुलित के लिए हमें क्या चाहिए? सभी उपस्थित हों। अच्छा, अगला प्रश्न है, अच्छा स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए आवश्यक है, क्या आवश्यक है? दूध। हाँ दूध बहुत आवश्यक है, मैं मानता हूँ कि दूध आवश्यक है। मांस मछली, मांस मछली तो डिपेंड करता है कि मांस और मछली में जो एनर्जी मिल रही है, जो कैलोरीज या प्रोटीन मिल रहे हैं, कहीं आप दूसरे सोर्स से अगर प्राप्त कर लें तो फिर मांस मछली की ज़रूरत नहीं है। वो डिपेंड करता है कि आप मांसाहारी या शाकाहारी हैं, ठीक है। हरी सब्जियाँ, हरी सब्जियाँ बिल्कुल ज़रूरी है, तो हमें तो सब ज़रूरी है, तो चलो ना भैया संतुलित आहार ही ले लेते हैं, बैलेंस डाइट ले लेते हैं। और बैलेंस डाइट होता क्या है? जिसमें प्रोटीन हो, कार्बोहाइड्रेट हो, वसा हो, मिनरल्स हो, आपके वाटर्स हो, आपके फैट्स हो, सारे प्रॉपर बैलेंस में हो, तो हम संतुलित आहार ले लेते हैं। बिल्कुल सही जवाब आपका क्या हो जाएगा?
अच्छा स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए क्या आवश्यक है बच्चों? संतुलित आहार आवश्यक है। चलिए बहुत सही। एक किशोर लड़के की टीन एज की बात की जा रही है, कितनी कैलोरीज की उसकी ज़रूरत होती है बच्चों? 2000, 2450, 2200 या 2600? थोड़ा सा याद करने वाला प्रश्न है, वो है बच्चों 2450 कैलोरीज, किलो कैलोरीज की उसकी आवश्यकता होती है। चलिए अगला प्रश्न है, उचित मात्रा एवं अनुपात भोजन ग्रहण करना कहलाता है। कुपोषण, बताइए कुपोषण होगा नहीं होगा? नहीं होगा, क्योंकि उचित मात्रा में कर रहा है, अल्प नहीं। अल्प कैसे भैया, जब उचित में कर रहा है तो अल्प कैसे होगा? ये पर्याप्त पोषण तो सही है, लेकिन यहाँ पे देखिए क्या करें, उत्तम पोषण मतलब बेस्ट पोषण, यानी कि यहाँ पे सर्वश्रेष्ठ पोषण तत्व, तो यहाँ पे क्योंकि उचित अनुपात में ले रहा है तो उसे हम उत्तम पोषण कहेंगे। चलिए दालों में सबसे अधिक क्या मिलता है? बहुत ही आसान सा प्रश्न और बहुत ही मज़ेदार प्रश्न। वसा, वसा, वसा की बात कहाँ से, ग्लूकोज की बात कहाँ से, मीठा तो लगता ही नहीं है। खनिज लवण, यहाँ पे सबसे सही जवाब हो जाएगा अधिक मात्रा में क्या पाया जाता है बच्चों? अधिक मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। अब आइए अगला प्रश्न देखते हैं। रोगी को स्वस्थ लाभ के लिए आहार दिया जाता है, उसे क्या कहते हैं? अब यहाँ पे देखिए, एक कोई बच्चा है, रोगी है, स्वस्थ लाभ के लिए आप चाहते हैं कि उसका स्वास्थ्य क्या और अच्छा हो जाए, रोगी को अच्छा बना रहे हैं, मतलब आप क्या कर रहे हैं, आप दवा दे रहे हैं, एक उपचार कर रहे हैं। समझ में आ रही बात? रेडमी, सॉरी रेडमी नहीं, इसको कहते हैं रेडमी नहीं, रेमेडियल की बात की जाती है यहाँ पे। तो साधारण आहार तो नहीं कह सकते, कोमल आहार नहीं, तरल आहार नहीं, यहाँ पे रोगी को आप स्वस्थ बना रहे हैं, उपचार कर रहे हैं, ठीक है, रेमेडियल की बात की जा रही है। अगला प्रश्न है आपका, कुपोषण क्या है बच्चों? कुपोषण में क्या होता है? पेट बढ़ जाता है। देखिए पेट बढ़ता है, ये, ये फैक्ट है कि इसके पेट बढ़ते हैं, ठीक है, ये बढ़ते हैं, कंधे झुक जाते हैं, हाँ कमजोर इंसान हो जाता है, चिड़चिड़ापन, ये बीमारी है खासतौर पे बच्चों की होती है, तो इतना इसको नोटिस नहीं किया जाता, मांसपेशियाँ ढीली हो जाती हैं, ये भी इसका सटीक आंसर है। तो अगर यहाँ पे इसकी जगह उपरोक्त सभी होता तो आप जाते हैं उपरोक्त सभी के साथ, लेकिन उपरोक्त सभी नहीं है, तो इसमें जो सर्वश्रेष्ठ बात यह है कि मांसपेशियाँ ढीली हो जाती हैं, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? मांसपेशियाँ ढीली हो जाती हैं। चलिए अब बात करते हैं शरीर के लिए नियामक पदार्थ है। नियामक पदार्थ है मतलब जरूरी पदार्थ की बात की जा रही है। नियामक पदार्थ देखिए कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, खनिज, ये सब इसकी ज़रूरत है, लेकिन यहाँ पे जल को सही उत्तर माना है। कारण मुझे नहीं पता, शायद इसलिए माना हो क्योंकि ये सारे जो जल, देखिए देखिए सब तो पोषक तत्वों के अंतर्गत ही आते हैं, तो नियामक पदार्थ आप, मुझे तो सारे जवाब सही लग रहे हैं, कार्बोहाइड्रेट, मिनरल्स, विटामिन और जल, लेकिन यहाँ पे एक प्रश्न को सही माना है। मेरे अनुसार ये सारे प्रश्न विकल्प सही हैं बच्चों, सारे विकल्प सही हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। संतुलित आहार लेने क्यों आवश्यक है, बताइए क्यों आवश्यक है भैया संतुलित आहार, बैलेंस डाइट लेना क्यों आवश्यक है? स्वास्थ्य ठीक रहता है, हाँ, ऊर्जा मिलती है, भूख नहीं लग, भूख नहीं लगती, भूख तो लगती है, नींद आती है, नींद कहाँ से आ जाएगी सोने वाले बच्चों, ऊर्जा मिलती है, सही जवाब है, लेकिन स्वस्थ ठीक रहता है, ये इसका सही जवाब, इसके साथ हम जाएंगे। अब देखिए संतुलित आहार में उपयुक्त मात्रा में क्या होता है, सारे पोषक तत्व होते हैं, सभी होंगे, सभी होंगे ना। चलिए संतुलित आहार में उपयुक्त रूप से क्या होता है भैया? विटामिन और खनिज हाँ होते हैं, प्रोटीन होते हैं, कार्बोहाइड्रेट होते हैं। चलिए भाई सभी हो जाएंगे, सभी हो जाएंगे। चलिए अगला प्रश्न हमारा बच्चों, कुपोषण से बचने का उपाय क्या है? आपको बताना पड़ेगा कि कुपोषण से बचने का उपाय क्या हो सकता है। संतुलित आहार बिल्कुल सही लग रहा है, पर्याप्त आहार, बात तो वही है, शाकाहारी आहार, मांसाहारी आहार। तो यहाँ पे ऐसा करिए, जब आपने संतुलित आहार कह दिया इसका मतलब आपने जरूरी पोषक तत्वों की पर्याप्त मात्रा तो यहीं से प्राप्त कर ली, तो ये आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? संतुलित आहार हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। अगला प्रश्न है बच्चों कि विटामिन डी किसकी कमी से पाया जाता है? विटामिन डी की बात की जा रही है बच्चों, विटामिन डी किसकी कमी से पाया जाता है? तो विटामिन डी किसकी कमी से पाया जाता है? सूरज की पहली किरणों में। भी किस में पाया जाता है? सॉरी, तो यहाँ पे अगर, अ, विटामिन किसमें पाया? सूरज की पहली किरणों में, आंवला में, टमाटर में, खीरे में, तो सूरज की पहली किरणों में पाया जाता है। चलिए बहुत से वीडियो को ख़त्म करेंगे इस पाँच पचासवें प्रश्न के साथ। इस पचासवें प्रश्न के साथ वीडियो को ख़त्म करेंगे हम। अगला प्रश्न देख लेते हैं। वृद्धि, ऊर्जा, मरम्मत और रख रखाव के लिए शरीर द्वारा आवश्यक पदार्थ को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पोषक तत्व, कार्बोहाइड्रेट, वसायुक्त। जब हम कार्बोहाइड्रेट कह देंगे तो पोषक तत्व के अंतर्गत ही आ जाता है वो। वसायुक्त अम्ल क्या आता है? पोषक तत्व के अंतर्गत आ जाता है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा बच्चों? पोषक तत्व। आपका आहार लगभग आधा हिस्सा क्या होना चाहिए? आप जो खाते हैं आपको पता है उसमें अनाज और सब्जियों का आधा हिस्सा होना चाहिए। फल और दूध ये भी होना चाहिए। वसा और शर्करा तो कम खाइए, शर्करा खास तौर पे क्योंकि आजकल शुगर कितनी बीमारी चल रही है ना, और फैट में आप ब्लड प्रेशर कितनी बीमारी हो रही है, तो इसको थोड़ा कम खाइए। दूध और पनीर ये तो एक ही बात हो गई, लेकिन यहाँ पे हमारा क्या है, अनाज और सब्जियाँ सही जवाब है। लास्ट प्रश्न बच्चों, लास्ट प्रश्न बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि जिस आहार में व्यक्ति के शरीर की दैनिक आवश्यकताओं को पूरा करने की क्षमता होती है उसे कहते हैं स्वस्थ आहार, सुगंधित आहार, संतुलित आहार या फिर तरल आहार। यहाँ पे विकल्प दिया है तरल आहार का सही, लेकिन अगर आप संतुलित आहार भी करते हैं तो आपका जवाब गलत नहीं होगा। ठीक है, तो चलिए इस पचासवें प्रश्न के साथ हम इस, अ, वीडियो को यहीं ख़त्म करेंगे। बाकी वीडियो आपको कैसी लगी, मज़ा आया कि नहीं आया, समझ में आया कि नहीं आया, और इस प्रकार के प्रश्न आएंगे तो आप कर लेंगे कि नहीं, बिल्कुल इसकी राय हमें कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। और इसी प्रकार से प्रश्न आएंगे। आप बस एक काम करिए, डेली वीडियोस को देखते रहिए फूड और न्यूट्रिशन के रिगार्डिंग, आपका ऐसे ही पेपर क्लियर हो जाएगा, इसकी मेरी जिम्मेदारी। दोस्तों मुझे एक चीज़ का इंतज़ार रहेगा बेसब्री से, वो है आपके द्वारा लिखे गए शब्द कमेंट बॉक्स में। तो कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें, मुझे उसकी बेसब्री से इंतज़ार है। पसंद आई हो वीडियो तो लाइक कर दीजिए बच्चों, और अपने दोस्तों तक शेयर भी कर दीजिए, और नहीं जुड़े हैं चैनल से तो सब्सक्राइब कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे अगले वीडियो में इक्यानवें प्रश्न के साथ और, और जानेंगे इस वीडियो को। जय हिंद, जय भारत। अपना खूब ख्याल रखिए, ऐसे ही पेपर तैयार हो जाएगा। जय हिंद बच्चों।